नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में 31 अक्टूबर से पहले तीन लाख पदों पर भर्ती। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सभी विभागों को नियुक्ति नियमावली की विसंगतियों को 10 दिन में दूर कर भर्ती प्रक्रिया शुरू करने का निर्देश दिया है। सीएम ने कहा है कि 31 अक्टूबर से पहले सभी विभाग नियुक्ति सेवा शर्त से जुड़ी नियमावलियों में जो भी विसंगतियां हैं उन्हें दूर कर बहाली के लिए विज्ञापन प्रकाशित करें। मुख्यमंत्री ने उक्त निर्देश गुरुवार को कार्मिक प्रशासनिक सुधार एवं राजभाषा विभाग की बैठक में दिए। बता दें, बैठक में यह भी आदेश दिया है कि वर्ग तीन और चार से संबंधित नियुक्तियों के संबंध में कार्मिक प्रशासनिक सुधार और राजभाषा विभाग के आलोक में नियमावली में जो संशोधन किए गए हैं उसका अनुपालन हर हाल में सुनिश्चित होना चाहिए। बता दें, राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में अभी तीन लाख के करीब पद खाली हैं। झारखंड में ठंड की दस्तक, रांची सहित आसपास के इलाकों में ठंड की दस्तक शुरू हो चुकी है। बता दें, सूरज ढलते ही शाम में ठंड का एहसास हो रहा है। जैसे जैसे रात बढ़ती जाती है ठंड में बढ़ोतरी होनी शुरू हो जाती है। बता दें, ठंड की दस्तक के साथ लोगों के गर्म कपड़े भी निकलने शुरू हो गए हैं। विशेषकर रात में सोने से पहले लोग हल्के गर्म कपड़ों का प्रयोग करना भी शुरू कर दिया है। झारखंड में छब्बीस हजार शिक्षकों की जल्द होगी बहाली। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि आने वाले समय रोजगार का होगा, हेमंत सरकार नौकरियों की सौगात देगी। सभी विभागों में पद सृजन को लेकर प्रक्रिया की जा रही है, जिसकी शुरुआत शिक्षा विभाग से ही होने जा रहा है। जल्द ही छब्बीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति सरकार करेगी, जिसकी बहाली कुछ दिनों के अंदर निकलने वाली है। बता दें, छब्बीस हजार में तेरह हजार पद पारा शिक्षकों के लिए आरक्षित होगा, जिसके बाद इकहत्तर हजार शिक्षकों की बहाली को लेकर फाइनल प्रक्रियाधीन है। इस पर भी जल्द सहमति मिल जाएगी। नेशनल महिला जूनियर हॉकी झारखंड के सिमडेगा में आयोजित ग्यारहवीं नेशनल महिला जूनियर हॉकी चैंपियनशिप के दूसरे दिन गुरुवार को पांच मैच खेले गए। बता दें, पहले मैच में महाराष्ट्र ने जोरदार खेल का प्रदर्शन किया। शुरुआत से ही आक्रामक खेल का प्रदर्शन करते हुए हॉकी महाराष्ट्र की खिलाड़ियों ने गुजरात को तेईस जीरो से पराजित किया। वहीं उड़ीसा ने हिमाचल प्रदेश को बारह जीरो से शिकस्त दी। बता दें, गुरुवार को हॉकी छत्तीसगढ़ और हॉकी मध्य प्रदेश के बीच भी मुकाबला हुआ, जिसमें छत्तीसगढ़ ने मध्य प्रदेश को चार एक से पराजित किया। वहीं चंडीगढ़ ने बेहतरीन खेल का प्रदर्शन करते हुए गोवा को दस एक से पराजित कर अगले चक्र में प्रवेश किया।
अप्रशिक्षित पारा शिक्षकों को दो साल का मिलेगा बकाया मानदेय। राज्य के करीब तीन हजार अप्रशिक्षित पारा शिक्षकों को पिछले दो साल के मानदेय का भुगतान होगा। इसके लिए सभी जिलों से इन पारा शिक्षकों की अब्सेंटी मांगी गई है। बता दें, इनमें 1850 वैसे शिक्षक हैं जो प्रशिक्षित नहीं हो सके हैं, जबकि 1150 पारा शिक्षक वैसे हैं जिनके सर्टिफिकेट में एनसी लिख दिया गया था, लेकिन बाद में उन्हें प्रशिक्षित मान लिया गया। बता दें, राज्य सरकार तीन हजार अप्रशिक्षित पारा शिक्षकों के बकाया मानदेय के रूप में एक सौ करोड़ रुपए खर्च करेगी। मिस्टर और मिस झारखंड फेम का ऑडिशन नौ जिलों में होगा। बॉबी इंटरटेनमेंट की ओर से मिस्टर और मिस झारखंड फेम 2021 का आयोजन नौ जिलों में किया जाएगा। इसके लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू हो गई है। इच्छुक प्रतिभागी छः सौ रुपये शुल्क के साथ रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। यह जानकारी आयोग के निदेशक मृत्युंजय कुमार ने गुरुवार को प्रेस क्लब में आयोजित प्रेस वार्ता में दी। बता दें, इससे पहले मिस्टर और मिस झारखंड फेम 2021 का पोस्टर जारी किया गया। मुख्य अतिथि के रूप में मेयर आशा लकड़ा, कांके विधायक समीर लाल उपस्थित थे। पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति भुगतान। पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए महाविद्यालयों व संस्थानों के लेटर हेड में फॉरवर्डिंग लेटर कल्याण विभाग में जमा करने के बाद ही छात्रवृत्ति भुगतान हो पाएगा। इसके लिए अंतिम तिथि 12 नवंबर तक निर्धारित की गई है। बता दें, रांची जिला के जिन बीएड संस्थानों महाविद्यालयों का कल्याण पोर्टल में सूचीबद्ध हैं, उनके सत्र 2020-22 के अध्ययनरत छात्रों का ऑनलाइन आवेदनों को वित्तीय वर्ष 2021-22 में सत्यापन किया गया है। राज्य सीनियर रग्बी चैंपियनशिप के लिए खिलाड़ियों का चयन। झारखंड रग्बी एसोसिएशन के तत्वावधान में सिंहभूम स्पोर्ट्स ग्राउंड चाईबासा में 24 अक्टूबर को आयोजित होने वाली राज्य सीनियर रग्बी चैंपियनशिप खूंटी जिला पुरुष और महिला टीम का चयन किया गया। खुली जेल में रहेंगे सरेंडर करने वाले नक्सली, ग्यारह मंत्रियों के लिए बनेगा बंगला। राजधानी रांची के स्मार्ट सिटी में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर समेत ग्यारह मंत्रियों के लिए बंगला, सरेंडर करने वाले नक्सलियों को ओपन जेल में रखने की व्यवस्था समेत कुल सत्रह प्रस्तावों पर झारखंड कैबिनेट ने अपनी स्वीकृति दे दी है। बता दें, गुरुवार को सीएम हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में झारखंड कैबिनेट की बैठक में सत्रह प्रस्ताव पर मुहर लगाई गई। इसके तहत रांची के स्मार्ट सिटी में उनहत्तर पॉइंट नौ जीरो करोड़ रुपए खर्च कर दस एकड़ जमीन पर ग्यारह मंत्रियों का बंगला बनाने को स्वीकृति दी गई। इसके अलावा स्मार्ट सिटी में सत्ताईस करोड़ बयालीस लाख रुपए की राशि से वर्ल्ड ट्रेड सेंटर बनाने की सहमति मिल गई है। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 142 है। भारत में पंद्रह हज़ार सात सौ चौंतीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख उनहत्तर हज़ार चार सौ आठ है।
खूंटी में एसडीओ ने गैस सिलेंडर किया सील। झारखंड के खूंटी जिले में लोग पिछले पंद्रह दिनों से गैस की किल्लत झेल रहे हैं। बता दें, त्योहारी सीजन में भी लोगों को गैस सिलेंडर नहीं मिल पाई। शहर में गैस की खुलेआम कालाबाजारी की शिकायत पर गुरुवार की शाम एसडीओ सैयद रियाज अहमद ने शहर के तोरपा रोड में अवैध गैस सिलेंडर की बिक्री करने और जमाखोरी करने वालों के खिलाफ छापेमारी अभियान चलाया। इस दौरान कई दुकानों में छापेमारी कर 304 गैस सिलेंडर, एक पिकअप, एक ऑटो और एक मारुति ओमनी बरामद किया गया। रांची के एक लाख घरों में जल आपूर्ति के लिए टेंडर। जल जीवन मिशन के तहत रांची के एक लाख पंद्रह हजार आठ सौ घरों में जल आपूर्ति के लिए टेंडर की प्रक्रिया इस महीने पूरी कर ली जाएगी। वहीं एक साल के भीतर काम को पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। बता दें, गुरुवार को रांची उपायुक्त छवि रंजन ने जल जीवन मिशन की समीक्षा बैठक के दौरान इसकी जानकारी दी। इस दौरान उपायुक्त ने जल जीवन मिशन कार्यक्रम के तहत किए जा रहे कार्यों की समीक्षा भी की। गढ़वा में पीपीई किट पहनकर चोरों ने 50 लाख की चोरी की। झारखंड के गढ़वा शहर के रांकी मुहल्ला स्थित एक ज्वेलरी दुकान में 50 लाख रुपए के जेवरात की चोरी हुई। चोर पीपीई किट पहनकर और मुंह में कपड़ा ढककर चोरी करने पहुंचा था। बता दें, सीसीटीवी फुटेज में इस बात की पुष्टि हुई है। इस घटना के बाद से पुलिस मामले की छानबीन में जुट गई है। महापर्व छठ की तैयारी शुरू। नेम निष्ठा और लोक आस्था का महापर्व छठ की तैयारी शुरू हो गई है। बता दें, रांची नगर निगम ने भी छठ घाटों की साफ सफाई समेत पूरी व्यवस्था पर नजर रखने के लिए अधिकारियों को जिम्मेदारी सौंप दी है। पूरे शहर को चार जोन में बांटा गया है। इतना ही नहीं, बता दें, छठ घाटों की साफ सफाई को लेकर कर्मियों की प्रतिनियुक्ति भी कर दी गई है। कोयला संकट। देश में कोयला संकट की खबर इस महीने के शुरुआत में खूब चर्चा में रही और यहां तक कहा जा रहा था कि पावर प्लांट के पास कोयले की सख्त कमी है और किसी भी दिन देश में बिजली का संकट हो सकता है। बता दें, देश में राज्य सरकारों ने जितनी ज़रूरत हो उतनी ही बिजली इस्तेमाल करने की अपील आम लोगों से की। हालांकि कोयले की कमी के पीछे बारिश को जिम्मेदार बताया गया और कहा गया कि स्टॉक नहीं होने की वजह से यह समस्या हुई और केंद्र सरकार ने कोयले की आपूर्ति बढ़ाकर इस समस्या का निराकरण किया। कंप्यूटर ऑपरेटर की नियुक्ति के लिए फिर होगी परीक्षा। पंद्रहवें वित्त आयोग के कार्यों के लिए पंचायतों में अभ्यर्थियों की पूरी तरह नियुक्ति नहीं हो सकी, क्योंकि बड़ी संख्या में अभ्यर्थी इस परीक्षा में सफल नहीं हो सके। बता दें, अंतिम परीक्षा में वह विफल रहे, इसलिए हर जिले में पद खाली रह गए हैं। अब इन खाली पदों को भरने के लिए पंचायती राज विभाग की ओर से फिर से कार्रवाई शुरू की जा रही है। बता दें, रांची में भी इसके लिए आवश्यक कार्रवाई शुरू कर दी गई है।
झारखंड में 700 बस चल रही है बिना परमिट। राज्य में करीब 700 बसें बिना परमिट के चल रही है। उक्त बसें झारखंड से बिहार जाने के अलावा राज्य में एक से दूसरे जिले भी जाती है। इससे सरकार को राजस्व का नुकसान हो रहा है। बता दें, एक बस का परमिट पाँच वर्ष के लिए जारी होता है। इसके एवज में परिवहन विभाग को नौ हज़ार रुपये मिलते हैं। इस तरह कुल तिरसठ लाख रुपए विभाग को नहीं मिले हैं। बता दें, स्टेट ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी और रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी की बैठक नहीं होने के कारण बसों को परमिट नहीं मिल रहा। आयुष्मान योजना के तहत निजी दवा दुकानों से भी फ्री ले सकेंगे दवाई। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के लाभुक सरकारी या निजी अस्पताल में जो दवाई उपलब्ध नहीं होगी उन्हें निजी मेडिकल स्टोर से मुफ्त में खरीद सकेंगे। झारखंड के हर जिले में ड्रग्स इंस्पेक्टर के माध्यम से दवा दुकानों के साथ इसका समझौता किया जाएगा। यह जानकारी राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के CEO doctor R S Sharma ने की। Jharkhand police पर लगा वृद्ध महिला के साथ मारपीट का आरोप। रामगढ़ जिला अंतर्गत रजरप्पा थाना क्षेत्र के बड़की पोना गांव में पुलिस की पिटाई से एक वृद्ध महिला की मौत का मामला सामने आया है। वृद्ध महिला की मौत के बाद ग्रामीणों में पुलिस के खिलाफ जबरदस्त गुस्सा है। साथ ही माहौल तनावपूर्ण हो गया है। घटना बुधवार की देर रात की है। इस घटना की जानकारी मिलते ही गिरिडीह सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी, विधायक ममता देवी पहुंचे। डायन कुप्रथा के खिलाफ जंग छेड़ने वाली छुटनी महतो 9 नवंबर को पद्मश्री से होंगी सम्मानित। डायन प्रथा के खिलाफ काम करने वाली छुटनी महतो आगामी 9 नवंबर 2021 को पद्मश्री सम्मान से सम्मानित होंगी। इसको लेकर छुटनी महतो को न्योता भी मिल गया है। बता दें, 25 जनवरी 2021 को सम्मान के लिए घोषणा से करीब नौ माह बाद सम्मान समारोह के लिए फोन आने से छुटनी महतो समेत उनके परिवार व शुभचिंतकों में खुशी व्याप्त है। ट्रक पीसीआर वैन में टक्कर, एएसआई समेत चार पुलिसकर्मी घायल। झारखंड के कोडरमा जिले के झुमरी तिलैया थाना क्षेत्र के रांची पटना रोड बाईपास स्थित रेलवे ओवरब्रिज के पास बुधवार की देर रात एक ट्रक ने पुलिस की पीसीआर वैन को टक्कर मार दी। हादसे में एक एएसआई व तीन जवान घायल हो गए। एएसआई की स्थिति गंभीर बताई जा रही है। बता दें, टक्कर के बाद ट्रक चालक फरार हो गया। पुलिस संस्मरण दिवस पर एसएसपी ने कहा, शहीद पुलिसकर्मियों के परिजनों के साथ है रांची पुलिस। पुलिस लाइन सभागार में गुरुवार को पुलिस संस्मरण दिवस के मौके पर एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने शहीद पुलिसकर्मियों को याद करते हुए श्रद्धांजलि दी। वीर शहीद पुलिसकर्मियों को पुष्प अर्पण करते हुए सलामी देने के बाद शहीद के परिजनों को संबोधित करते हुए एसएसपी ने कहा कि रांची पुलिस हमेशा उनके साथ है और कभी भी किसी प्रकार की कोई परेशानी होने पर वे तुरंत रांची पुलिस से संपर्क करें।
कोरियन छात्रों को हिंदी सिखाएंगे झारखंड के शिक्षक। दक्षिण कोरिया के छात्रों को सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ झारखंड के शिक्षक हिंदी सिखाएंगे। पढ़ाई ऑनलाइन होगी। इसके लिए सेंट्रल यूनिवर्सिटी झारखंड और हंकुक यूनिवर्सिटी के बीच एमओयू हुआ है। बता दें, प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर प्रोफेसर रत्नेश ने बताया कि 27 दिसंबर से 7 जनवरी तक कोरियन छात्र ये ऑनलाइन क्लास कर सकेंगे। पलामू से उग्रवादी गिरफ्तार। नौडीहा थाना पुलिस द्वारा चलाए जा रहे विशेष अभियान में गुरुवार की सुबह सरैया गांव से एक टीएसपीसी उग्रवादी को गिरफ्तार किया गया है। उसके पास से ए के सैंतालीस के पाँच कारतूस भी बरामद किए गए हैं। बता दें, पलामू पुलिस को सूचना मिली थी कि नौडीहा बाजार थाना क्षेत्र के सलैया के रहने वाले जितेंद्र सिंह नामक व्यक्ति टीएसपीसी के एक दस्ते को ए के सैंतालीस की गोली पहुंचाने के बाद एक अन्य दस्ते को गोली पहुंचाने जा रहा है। इसी सूचना के आधार पर नाकाबंदी कर जितेंद्र को गिरफ्तार कर लिया गया। आठ किशोरियों को लेकर मुंबई पुलिस पहुंची दुमका। काम की तलाश में दुमका जिले के विभिन्न प्रखंड से एक माह पूर्व मुंबई गई दुमका की आठ किशोरियों को मुंबई के ठाणे रेलवे स्टेशन की पुलिस ने कब्जे में लेकर सकुशल दुमका भेज दिया है। गुरुवार को जिला समाज कल्याण कार्यालय में सभी का बयान दर्ज करने के बाद बाल कल्याण समिति ने परिजनों के सुपुर्द कर दिया। धन्यवाद।